हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे सभी स्टेशनरी सामानों के नाम हिंदी और अंग्रेजी में, जैसे कलम, कागज, कार्ड, अखबार, अलमारी, Aadhi rasid, अड्डा, aaram kursi आदि। इन सभी की इंग्लिश जानेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आने वाली हर न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट, कलम। कलम को इंग्लिश में पेन कहते हैं। नेक्स्ट, कागज। कागज को इंग्लिश में पेपर कहते हैं। नेक्स्ट, कार्ड। कार्ड को इंग्लिश में कार्ड कहते हैं। नेक्स्ट, चिमटी। चिमटी को इंग्लिश में क्लिप कहते हैं। नेक्स्ट, गोंद। गोंद को इंग्लिश में गम कहते हैं। नेक्स्ट, टेबल। टेबल को इंग्लिश में टेबल कहते हैं। नेक्स्ट, अखबार। अखबार को इंग्लिश में न्यूज़पेपर कहते हैं। नेक्स्ट, almari। almari को इंग्लिश में अलमीरा कहते हैं। नेक्स्ट, aaram kursi। aaram kursi को इंग्लिश में इजी चेयर कहते हैं। नेक्स्ट, अड्डा। अड्डा को इंग्लिश में पर्च कहते हैं। नेक्स्ट, Aadhi rasid। Aadhi rasid को इंग्लिश में काउंटर फॉयल कहते हैं। नेक्स्ट, all pin। all pin को इंग्लिश में पिन कहते हैं। नेक्स्ट, all pin lagane Ki gadi। all pin lagane Ki gadi को इंग्लिश में पिन कुशन कहते हैं। नेक्स्ट, kagaj taras। kagaj taras को इंग्लिश में पेपर कटर कहते हैं। नेक्स्ट, kagaj daab। kagaj daab को इंग्लिश में पेपर वेट कहते हैं। नेक्स्ट, kali syahi। Kali syahi को इंग्लिश में ब्लैक इंक कहते हैं। नेक्स्ट, कोश। कोश को इंग्लिश में डिक्शनरी कहते हैं। नेक्स्ट, रजिस्टर। रजिस्टर को इंग्लिश में रजिस्टर कहते हैं। नेक्स्ट, छेद करने का सुआ। छेद करने का सुआ को इंग्लिश में बॉटकिन कहते हैं। नेक्स्ट, छेदनी। छेदनी को इंग्लिश में पंच कहते हैं। नेक्स्ट, जेबी किताब। जेबी किताब को इंग्लिश में पॉकेट बुक कहते हैं। नेक्स्ट, डोरी। डोरी को इंग्लिश में टैग कहते हैं। Next, drawing pin। Drawing pin को इंग्लिश में ड्राइंग पिन कहते हैं। नेक्स्ट, तार। तार को इंग्लिश में वायर कहते हैं। नेक्स्ट, दवात। दवात को इंग्लिश में इंक पॉट कहते हैं। नेक्स्ट, कार्बन कागज। कार्बन कागज को इंग्लिश में कार्बन पेपर कहते हैं। नेक्स्ट, दैनिक पत्र। दैनिक पत्र को इंग्लिश में डेली पेपर कहते हैं। नेक्स्ट, नक्शा। नक्शा को इंग्लिश में मैप कहते हैं। नेक्स्ट, निमंत्रण पत्र। निमंत्रण पत्र को इंग्लिश में इनविटेशन कार्ड कहते हैं। नेक्स्ट, नीली स्याही। नीली स्याही को इंग्लिश में ब्लू इंक कहते हैं। नेक्स्ट।
पेंसिल, पेंसिल को English में पेंसिल कहते हैं। Next, post card, post card को English में पोस्ट कार्ड कहते हैं। नेक्स्ट, परकार, परकार को English में डिवाइडर कहते हैं। नेक्स्ट, फ़ाइल, फ़ाइल को English में फ़ाइल कहते हैं। नेक्स्ट, फीता, फीता को English में टेप कहते हैं। नेक्स्ट, मोहर, मोहर को English में सील कहते हैं। नेक्स्ट, मासिक पत्रिका, मासिक पत्रिका को English में मंथली मैगजीन कहते हैं। नेक्स्ट, लपेटने का कागज, लपेटने का कागज को English में पैकिंग पेपर कहते हैं। नेक्स्ट, रबर, रबर को English में इरेजर कहते हैं। नेक्स्ट, लिखने की पट्टी, लिखने की पट्टी को English में राइटिंग पैड कहते हैं। नेक्स्ट, लिफाफा, लिफाफा को English में एनवेलप कहते हैं। नेक्स्ट, लेखा बही, लेखा बही को English में लेजर कहते हैं। नेक्स्ट, सादा कागज, सादा कागज को English में ब्लैंक पेपर कहते हैं। नेक्स्ट, साप्ताहिक पत्र, साप्ताहिक पत्र को English में वीकली पेपर कहते हैं। नेक्स्ट, सोखता, सोखता को English में ब्लॉटिंग पेपर कहते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching my video.